1944 जापान बर्बाद हो गया, 1947 भारत आजाद हो गया। कौन सी कंट्री ज्यादा आगे होनी चाहिए थी टेक्नोलॉजी में? हम हम भले एक you know एक अहंकार स्वरूप हम कह सकते हैं, हमारा भारत महान, यस है ही, फॉर श्योर है। लेकिन देखिए दोस्तों, हम लोग हजारों गुना बेटर हो सकते थे, हजारों गुना बेटर। हम लोगों का प्रॉब्लम यह है कि we are settled for good, हम लोग अच्छे हैं and we are okay with अच्छे। हम लोगों के अंदर, बहुत कम लोगों के अंदर वो भूख और आग है जो कहती है I want to be the best in the world, I want to be the best in the world. Okay, अब फिर दोष देने के लिए तो हजारों सिस्टम्स है, पार्टीज दोष देने के लिए हैं, पॉलिटिशियंस दोष देने के लिए हैं, I think सामाजिक व्यवस्था है, धार्मिक व्यवस्था है, फिर जनसंख्या है, मतलब दोष देने के लिए तो फिर हजारों चीजें हैं। हमने हमारे अंदर कहाँ भूख है that we want to become the best, बहुत कम। और जिस जिस एरिया में हम ठान लेंगे उस उसमें हम बेस्ट बन जाएंगे, दैट्स द श्योरिटी। और उसके लिए I think आपके और मेरे हाथ में जो काम है वो एक ही है, जो हम कर रहे हैं उसे इतनी शिद्दत से कर लें कि शायद हमारे काम के कारण सौ लोग तो बेस्ट बन जाए, या हमारे काम के कारण, या हम एक मिसाल बन जाएं जिससे कि सौ, दो सौ, पांच सौ लोग तो इंस्पायर हो जाएं। I am sure Neeraj Chopra ने जब गोल्ड लाया तो ये सारे para Olympians and athlete super duper inspired हो गए होंगे, यार भारत में गोल्ड आ सकता है यार, यस। एंड उसके बाद आप देखिए पैरालंपिक्स में कितने सारे गोल्ड आ गए। This is the power, this is the power. एक आदमी कुछ अच्छा करता है ना, हजारों लोगों के माइंडसेट का बैरियर ब्रेक होता है। आपने वो फेमस uh, सुना होगा, ओके, फोर मिनट माइल सुना है कि नहीं सुना? नहीं सुना होगा। You know history में डॉक्टर्स ने, पूरे वर्ल्ड के डॉक्टर्स ने, मेडिकल साइंस ने कहा था कि ह्यूमन बॉडी बनी ही नहीं है इस काबिल <clears throat> कि वो एक माइल का डिस्टेंस, एक माइल यानी कितना, 1600 मीटर के आसपास, एक किलोमीटर समथिंग, कितना जो भी है, एक माइल का डिस्टेंस ह्यूमन बॉडी चार मिनट से कम में दौड़ नहीं सकती। ऐसा पूरे वर्ल्ड में इतने सैकड़ों हजारों सालों से प्रचलित था। एंड 1963 में रॉजर बेनिस्टर करके एक आदमी ने उसे तोड़ा, उसे ब्रेक किया। उसने एक माइल का डिस्टेंस चार मिनट से कम के समय में कवर कर लिया। रॉजर बेनिस्टर ने एक माइल का डिस्टेंस चार मिनट से कम में कवर कर लिया। वो पूरे वर्ल्ड में ये हो गया, oh my god it is possible. And आपको पता है उसके अगले दस सालों के अंदर सौ से ज्यादा लोगों ने उसे ब्रेक किया।
मतलब इतने हजारों सालों में कोई नहीं कर पाया, लेकिन जिस दिन रॉजर बैनिस्टर ने वो कारनामा किया उसके बाद तो कई लोगों ने कर दिया, फटाफट फटाफट फटाफट। इतने सैकड़ों सालों से कोई एवरेस्ट पे नहीं जा पाया, लेकिन जिस दिन एडमंड हिलरी चले गए एवरेस्ट के ऊपर, उसके बाद से वो होने लग गया। रॉजर बैनिस्टर की ये फोटो देखिए, ही डिड इट. आप जाइए, ये रिसर्च कीजिए। अमेरिका में एक महिला हुई थी जिनका नाम था विल्मा रुडोल्फ। विल्मा रुडोल्फ बचपन से पैरालिसिस में थी, या पोलियो हो गया था शायद उनको, पोलियो हो गया था तो क्रचेस से चलती थी, क्रचेस से, है ना। और जब वो बड़ी हुई, थोड़ी सी सात आठ साल की हुई, स्कूल में देखती बच्चे दौड़ रहे हैं, विल्मा रुडोल्फ ने कहा मुझे भी दौड़ना है। एंड एक बार उसने दौड़ के कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया। विल्मा ने विल्मा ने क्रचेस के साथ दौड़ने के लिए दौड़ के कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया। विल्मा शायद मुश्किल से थोड़े से कदम दौड़ी होगी और गिर गई, एंड उसके बाद उसे चोट लग गई, और उसके बाद कई बार वो गिरी और कई बार उसे चोट लगी, लेकिन हर बार विल्मा ने कहा I will run, I will run, I will run. And आपको पता है 16 साल की एज में तो विल्मा रुडोल्फ ने अमेरिका को गोल्ड दिलाया ओलंपिक्स में, और वो काफी सालों तक काफी सारे गोल्ड लाती रही। एंड दैट्स द ब्यूटी दोस्तों। एक बार कोई इंसान करता है और उसके बाद विल्मा के बाद तो अमेरिका में कई लोगों ने होड़ लगा दी। दोस्तों दिस इज द पावर. एक आदमी जब कुछ बड़ा करता है तो बहुत सारे लोग बड़ा कर लेते हैं, एम आई राइट? एंड आप में से हर एक आदमी इस चीज को समझ रहा होगा। तो इसीलिए दोस्तों हमारे और आपके पास एक ही ऑप्शन है, हमारे और आपके पास एक ही ऑप्शन है कि जो भी हम करें वो इतना बड़ा कमाल का करें कि हमारे काम से कम से कम रोज एक आदमी इंस्पायर हो जाए। और जब हम 365 दिन की बात करेंगे तो 365 इंस्पायर्ड लोग होंगे आपके और मेरे काम के कारण। ओके, तो 365 को मैं इंस्पायर करता हूं और आप 7, 8, 10 हजार, 15 हजार या 50 हजार लोग आज रात को जो इस वीडियो को देखेंगे, एक एक आदमी को आप 50 हजार लोग इंस्पायर करो। ओके, कैन यू इमेजिन कितने लोग इंस्पायर हो जाएंगे? ये इंस्पिरेशन की चेन हो जाएगी और अगले 15 साल में पूरा भारत पूरी तरह से बदल जाएगा, क्योंकि अब बड़ा सोचेगा इंडिया, अब बदलेगा मेरा भारत। लेकिन उसके लिए हम सबको उस लेवल पे सोचना पड़ेगा। लेकिन एक बीमारी से हम लोग कई लोग ग्रसित हैं, ओके, और वो बीमारी कहलाती है <clears throat> सेलेक्टिव लिसनिंग। क्या है? सेलेक्टिव लिसनिंग। सेलेक्टिव लिसनिंग की बीमारी है हमें। हम वो ही सुनते हैं जो हम सुनना चाहते हैं। देर आर टू थिंग्स, एक है सेलेक्टिव लिसनिंग एंड दूसरी है एक्टिव लिसनिंग। एक्टिव लिसनिंग का मतलब क्या है?
एक्टिव लिसनिंग का मतलब है जो भी मैं सुन रहा हूं वो ना मैं सुन रहा हूं उसके पीछे की बात को समझ भी रहा हूं एंड मैं पूरी तरह से इन्वॉल्व होकर सुन रहा हूं। सेलेक्टिव लिसनिंग क्या है? हाँ भूपेंद्र ने ये बात कही, हाँ ये सही है, हाँ नहीं नहीं ये वाली बात सही नहीं है। एक्टिव लिसनिंग होती है पूरा ढंग से सुनो, बिना एनालिसिस के सुनो एंड अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो। लेकिन जो सेलेक्टिव लिसनिंग है इसमें फिल्टर्स हैं। <clears throat> कल की मैं बात बताता हूं, मैं क्यों कह रहा हूं ये फिल्टर्स हैं। कल मैंने नॉन वेज के बारे में बात किया, ठीक है, तो आज से करीब दस साल पहले, आठ साल नहीं सात साल पहले मैंने इंदौर के एक सेशन में ऐसे ही नॉनवेज के ऊपर बात किया था। और जब मैंने ये बात किया तो उस क्राउड में हमारे एक मुश्ताक भाई बैठे थे। मुश्ताक भाई ने उस समय तो कुछ नहीं कहा क्योंकि हजार लोगों के सामने मैंने बात किया था और भीड़ में उनके पास शेयर करने का मौका नहीं था। उसके बाद मुश्ताक भाई ने मेरा एक और प्रोग्राम अटेंड किया जिसमें कि सेलेक्टेड लोग थे, पचास सौ लोग थे, शॉर्ट प्रोग्राम था। एंड मुश्ताक भाई ने एक ही चीज कही, sir I want to share something. वो सभी के सामने आए और उन्होंने शेयर किया, सर बकरी ईद आ रही थी, आपका ये सेशन होने के बाद बकरी ईद आ रही थी, मैंने और मेरे परिवार ने यह निश्चय किया कि हम जो दो बकरे कुर्बान करने वाले थे उनका पैसा हम डोनेट करेंगे। सर हमने बकरों को बख्श दिया या बकरे कुर्बान नहीं किए, उसकी जगह सर हमने डोनेट किया पैसा, और उसकी जगह सर हमने गरीबों को डोनेट करने का सोचा। ये मुश्ताक भाई के बिलीफ सिस्टम से हो सकता है। कोई आदमी इसी चीज को इस तरह से ले सकता है, अरे ये तो मेरे त्योहार पे या मेरे धर्म पे अटैक कर रहे हैं। ऑलराइट दोस्तों, ऐसी गुस्ताखी मैं कर नहीं सकता, मैं आपके धर्म से और आपसे बड़ा हो नहीं सकता। मैं तो आपको ये कह रहा हूं, लॉजिकल आप सोच के देखो। आपकी जीभ पे मैंने चोट कर दी अगर <clears throat> कि भैया मत खाओ, तो आपको इतना हर्ट हो जाता है और आप उस जानवर की जिंदगी को कितना चोट कर रहे हैं, सोच के देखिए। अगर हम हमारे बच्चे को एक दिन के लिए पिंजरे में कोई डाल दे, how would we feel? Okay, how would we feel? किस किस तरह की, खैर पता नहीं मेरे इस तरह से बात करने से ये बदलेगा कि नहीं बदलेगा, बट मेरा काम है थोड़ा सा इस इशू को टच करना। तो कल एक भाई साहब का मैसेज आया उड़ते उड़ते, अरे सर आप तो बड़ी बात कर रहे हैं, आपने कह दिया पत्ते खाने वाले जानवर बड़े ताकतवर होते हैं और मांस खाने वाले कम ताकतवर होते हैं, मतलब कम ताकतवर होते हैं। क्या आपने कभी देखा है एक हिरण से ज्यादा ताकतवर है शेर, या सॉरी एक हिरण शेर से ज्यादा ताकतवर है? हिरण घास फूस खाता है, शेर ज्यादा ताकतवर होता है। अरे भाई कंपैरिजन क्या कर रहा है तू? और अगर तुझे कंपैरिजन कर रहा है तो तूने शेर और हाथी के बीच में कंपैरिजन क्यों नहीं किया? शेर और गैंडे के बीच में कंपैरिजन क्यों नहीं किया?
राइट? तूने कंपैरिजन किस चीज के अंदर कर लिया? मतलब तूने कंपैरिजन किया, तेरे को कंपैरिजन करना था सेलेक्टिव लिसनिंग के बेस पे, तो तूने कंपैरिजन किधर किया? बकरी और शेर के बीच में। I I mean what is this? दोस्तों अगर कंपैरिजन करना है तो let's let's compare the right things फिर। ओके, वो कंपैरिजन नहीं है, शेर शेर है, हिरन हिरन है। ओके, एक छोटा बच्चा छोटा बच्चा है, आदमी आदमी है, औरत औरत है, दोनों के अंदर आप शारीरिक क्षमता के बेस पे कंपैरिजन कर लोगे, you know, अगर कंपैरिजन करना है और आपको बताना है शारीरिक क्षमता में आप कह सकते हो हाँ मे बी आदमी ज्यादा स्ट्रांग है, लेकिन आदमी बच्चा पैदा नहीं कर सकता। उसके लिए सृष्टि को आगे बढ़ाने के लिए विमेन इज नीडेड। घर चला के दिखाया आदमी जिस तरह से विमेन चलाती है, बड़ा मुश्किल। अगर कंपैरिजन करना है तो राइट स्किल और राइट चीजों के ऊपर कंपैरिजन करेंगे। ये सेलेक्टिव लिसनिंग की बीमारी है, सेलेक्टिव। कल एक और बंदे का मैसेज आया, कई बार है ना मैं रात को समय मिलता है या कुछ होता है तो ऐसे ट्वीट्स या मैसेजेस वगैरह मेरे पढ़ लेता हूँ। एक आदमी का मैसेज आया, सर आप तो मेडिकल साइंस से भी ज्यादा बात कर रहे हो, आपने तो डिप्रेशन की थ्योरी को ही बना दिया कि डिप्रेशन कुछ होता ही नहीं है। मेरे भाई क्या होता है बता तो सही, आप बता दो। जब हाँ बहुत ज्यादा सोच सोच के केमिकल लोचा पूरी बॉडी में होने लग जाता है तो आपको दवाई लेने की जरूरत है फॉर श्योर। पहले स्टेज पे जैसे ही डिप्रेशन हुआ, कौन सा साइकियाट्रिस्ट है जो बोलता है हो डिप्रेशन है तेरे को तीन दिन, अरे ले दवाई ले। अरे भाई नहीं होता वैसा। और डिप्रेशन क्या है? अटेंशन गेनिंग टेक्निक है। सबकॉन्शियस माइंड कहीं ना कहीं एक पर्टिकुलर थॉट में उलझ चुका है और उस उलझ चुके बार बार उसी के अंदर सोच रहा है, सोचते सोचते वो कब खड्डे में, कुएं में, खाई में और नीचे चला जाता है पता ही नहीं चलता है। एंड दोस्तों I challenge you, 80% of you, अगर आपको भयंकर डिप्रेशन है और अगर आप सच में बदलना चाहते हो, और आप में से एक आदमी का एक और कमेंट आया, सर मैंने 21 दिन का सेशन अटेंड कर लिया, 20 दिन का, फिर भी मैं पॉजिटिव नहीं रह पा रहा, या सर सर मुझे अभी भी कई लोगों के मैसेज आ रहे हैं, सर पॉजिटिव रहने के लिए कुछ बताओ, क्योंकि सेलेक्टिव लिसनिंग कहती है अरे मेरी प्रॉब्लम के बारे में तो अभी बात ही नहीं हुई। अरे भाई मेरे, इतनी सारी चीजें बात हुई है, उनके बारे में सोचो, उनके बारे में समझो, उनके बारे में सोचो, धीरे धीरे देखोगे तो बहुत कुछ हो पाएगा। Am I right? सो दोस्तों इसीलिए बात कर रहा हूँ, ये छोटी छोटी चीज़ों को थोड़ा सा प्रैक्टिकल होके, थोड़ा ऊपर जाके, थोड़ा अंडरस्टैंड करके, ऑलराइट। और एक आदमी का तो आ गया कि हाँ सर अब आप बोलने की अथॉरिटी में हो तो आप कुछ भी बोलोगे स्टेज से। दोस्त अगेन मैं कुछ भी बोलने की गुस्ताखी कर ही नहीं सकता, क्योंकि मुझे मेरे 10-12 साल की मेहनत का ज़्यादा ख्याल है। मुझे पता है कि यहाँ से जो मैं बोल रहा हूँ वो पते की बात ही होनी चाहिए, नहीं तो पागल नहीं है लोग कि मेरी किसी भी बात को मान लेंगे और सुन लेंगे। एंड एक और चीज बोलूंगा दोस्तों, <clears throat> जब शिक्षा मिले ना तो सबसे पहले समर्पण का भाव लेके आ जाओ।
समर्पण के भाव से एक बार उसे ग्रहण तो करो। ऑलराइट, आज से पहले आपने अपनी जिंदगी जैसी जी जैसी जी, मैं नहीं कहता कि आप जिंदगी अगली पूरी मेरे हिसाब से जियो, लेकिन अगर ये नई चीजें मिल रही है तो 10 दिन तो जी के देखो, 50 दिन तो जी के देखो, और फिर समझ में नहीं आए रिजेक्ट कर दो। मैंने भी यही किया, कई सारे टीचर्स ने मुझे कई सारी चीजें सिखाई, मैंने उसको अपनी जिंदगी में अप्लाई करके देखा, जो मेरे काम की रही उसको मैंने पकड़ लिया, जो मुझे नहीं रेजोनेट की उसको मैंने छोड़ दिया, उसको मैंने छोड़ दिया। मेरे एक टीचर आए 2012 में, मैंने उनको एज अ कोच किया, उन्होंने मुझे अलग चीज़ें सिखाई। उन्होंने कहा भैया किसी से मिलना नहीं है, हमेशा 5 स्टार होटल में ही रहना है, अपनी ज़िंदगी के बारे में किसी को बताना नहीं है, बिल्कुल you know हमेशा चाहे कुछ भी नहीं हो घर में खाने को तो भी you know अपनी पर्सनालिटी को, अपने अपनी ब्रांड को बहुत बड़ा चमकाना है, ऐसा वैसा you know. तो ऐसी सिचुएशन हो गई थी उस समय कि मैं किसी से मिलता ही नहीं था, और अगर किसी से मिलना भी है मुझे तो पहले उस इंसान को अपॉइंटमेंट लेना पड़ता था, वो भी मेरी टीम से ही बात करता था। मेरे कस्टमर भी थे, साढ़े तीन चार पाँच लाख रुपए दे के ज्वाइन करते थे, वो लोगों को भी मैं नहीं मिलता था। उनको भी मिलने से पहले मेरी टीम को अपॉइंटमेंट लेना पड़ता था, बताना पड़ता था क्यों मिलना है, क्या मिलना है, टीम पूरा डिटेल लेती थी। आज तो मैं ऐसे ही मिलता हूँ लोगों से, मुझे कोई फर्क, मैं बड़ा सफोकेटेड हो गया था। एक साल जी के देखा मैंने उस लाइफ को, क्योंकि वो कोच थे तो उनकी बात टाल नहीं सकता था। एक साल सरेंडर किया, एक साल सरेंडर करके उसे जी के देखा, समझ में आ गया कि ये मेरे लिए नहीं है, मैं नहीं हूं वैसा इंसान, छोड़ दिया, छोड़ दिया दोस्तों। Alright, so that's it my dear friends. आज हम सीखेंगे पांच पावरफुल टेक्निक्स, सीक्रेट टेक्निक्स, जिसके कारण आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन को अपने जीवन में और ज्यादा तरीके से अप्लाई कर सकें। ओके, देखिए लॉ ऑफ अट्रैक्शन का मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है, वापस से एक बार एक्सप्लेन कर दूं कि आप सोचें और चीजें हो जाए, लेकिन यस, आपके सोचने के कारण ब्रह्मांड में कुछ तो बदलता है, 100% बदलता है। ऑलराइट, एंड uh, जब आप सोच अच्छी डालते हो तो पूरा ब्रह्मांड हरकत में आता है। जैसे कि इस कमरे के अंदर मैंने सोच डाली कि ये लाइट बंद हो और ये लाइट चालू हो, तो ऑटोमेटिकली मेरी सोच के बेस पे मेरे अंदर हजारों ट्रिलियंस ऑफ सेल्स हैं वो हरकत में आएंगी। मैं शायद जाऊं और मैं उंगली से बटन को बंद करूं या चालू करूं, एंड उसके बाद लाइट हरकत में आ गई। तो सोच के कारण मेरा एक्शन हरकत में आया, उसके कारण ब्रह्मांड भी रेडी है, तैयार है रिस्पॉन्ड करने के लिए। ये तो एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है छोटा सा लाइट जलाने का तो, लेकिन ये ब्रह्मांड अपने आप लाइट जलाने को तैयार है, ये वेटर के थ्रू लाइट जलवाने को तैयार है। ओके, सो हमें कुछ बहुत ही प्यारी प्यारी टेक्निक्स हैं जो कि अभी और सीखनी है, और एक्चुअली इनमें से कुछ टेक्निक्स तो ऐसी होती हैं जो कि मैं तीन चार दिन पहले ही सिखा देता हूँ या वर्कशॉप के चार पाँच दिन पहले मैं ही सिखा देता हूँ, लेकिन इस बार थोड़ा लेट हो गए। लेकिन एक टेक्निक अभी बहुत पावरफुल टेक्निक्स में से एक है, और आप में से हर एक आदमी आज रात को ही उसे इंप्लीमेंट करेगा ना, तो कल तक तो आप में से कम से कम 100-200 लोगों के, 500 लोगों के मेरे पास टेस्टिमोनियल आ जाएंगे कि सर ये तो काम करता है, ये तो मिरेकल है, ये तो ज़बरदस्त है।
ऑलराइट, सो देखिए, टेक्निक सिखाना मेरा काम है। छोटी छोटी चीजें होती है, जैसे एक अच्छा शिक्षक, ओके, या एक अच्छा टेक्नीशियन। जैसे मैं कंप्यूटर के फील्ड में गया तो मेरे पास बहुत सारे टीचर्स थे वहाँ कंप्यूटर सीखने के लिए, सिखाने के लिए। एक थे उनमें से श्रीनिवास सर, एक उसमें से थे अर्पित सर, एक थे ओ एस प्रवित कुमार, और उसके अलावा कुछ और मैम्स भी थी। ऐसे छः सात दस टीचर्स थे। कुछ टीचर्स की बात एक सेकंड में अंदर चली जाती थी, क्योंकि वो जिस तरह से टेक्निक को समझाते थे वो बहुत ईजी थी। और कुछ कुछ के पास टेक्निक नहीं होती थी, उनके पास लाइक थ्योरी होती थी, सिर्फ ये किताब में लिखा है यही पढ़ लो बस, ठीक है। तो वो काम नहीं करता। कुछ टेक्निक्स आपकी ज़िंदगी को बदल सकती है और सीखने के बाद उनको इम्प्लीमेंट करें। तो एक बहुत ही पावरफुल टेक्निक जो कि मैंने अपनी ज़िंदगी में सीखी है वो है स्विच वर्ड्स। अरे यार, मेरी स्पेलिंग्स को पता नहीं क्या हो जाता है, डजेंट मैटर। <laughs> You know, मेरी सारी मेरी टीम में ये लोचा है, पूरी टीम में लोचा है। <laughs> स्विच वर्ड्स, you know, बचपन से जब जब अंग्रेजी कभी लिखना सीखा ही नहीं, छठी क्लास में सिक्स्थ स्टैंडर्ड में जाके अंग्रेजी सब्जेक्ट आया था। ओके, हिंदी मीडियम स्कूल में पढ़ते थे, तो सिक्स्थ स्टैंडर्ड में इंग्लिश का सब्जेक्ट आया पहली बार, वहां पे सीखना शुरू किया कि सेंटेंस ए बी सी डी तो छठी क्लास में सीखनी शुरू की। Can you imagine this? And कभी इंग्लिश में लिखना ही नहीं आता था, लिखा ही नहीं कभी ज़िंदगी में। uh, जब स्पोकन इंग्लिश सीखी तो वो इसलिए सीखी क्योंकि जॉब वगैरह के लिए ज़रूरी थी। तो दोस्तों माफ़ कीजिएगा, and I am I am open कि हाँ ये कमी है हमारे अंदर। स्विच वर्ड्स, स्विच वर्ड्स एक बहुत पावरफुल टेक्निक है। और ये स्विच वर्ड, स्विच मतलब स्विच ऑन किया, लाइट जली, तो ऐसे शब्द जो कि बोलते ही आपकी एनर्जी शिफ्ट हो जाए। ऑलराइट, um, अब आप कहेंगे ये स्विच वर्ड क्या है, तो मैं इसको ज्यादा बात नहीं करूंगा, आपको एक होमवर्क देना चाह रहा हूं मैं। आपको गूगल पे जाना है, अभी नहीं, इस सेशन के बाद आपको गूगल पे जाना है और टाइप करना है स्विच वर्ड्स। You know, कुछ ग्रुप्स हैं एंड जनरली ये बहुत सारी ऐसी रिसर्च लॉ ऑफ अट्रैक्शन वगैरह में, you know, हमारे एंशिएंट टाइम से हमारे ऋषि मुनि सभी लोग सिखाते थे, लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि वो लोग इतने अच्छे मार्केटर नहीं थे या उनको उस समय पैकेज करना, ब्रांडिंग करना या वो सब चीज़ नहीं आता था, या उन्हें आता भी था तो वो वेदों में लिख देते थे, वो बहुत ज़्यादा बड़े बड़े ग्रंथ होते थे, लोग उसे पढ़ते नहीं थे। तो विदेशियों ने क्या किया है, उन्होंने कईयों ने हमसे ये टेक्निक्स ली या कहीं और से रिसर्च की और बहुत अच्छे से उनको पैकेज करके उनको अच्छे अच्छे नाम देके उनको मार्केट करना शुरू किया। और तो कुछ विदेशी लोगों ने, कुछ अच्छे लोगों ने मिलके कुछ ऐसे उन्होंने ना एक रिसर्च किया कि यार शब्दों में बहुत पावर होती है।
ध्वनि में बहुत पावर होती है। जैसे आपने सुना होगा कि सबसे पावरफुल वाइब्रेशंस अगर किसी शब्द की है तो वो है ओम। इवन ये कहते हैं कि नासा ने ये प्रूव किया है कि सूरज की जो साउंड निकलती है वो भी ओमकार की ध्वनि है। ओके, अब you know let's, अगर आपका बिलीफ सिस्टम इसमें नहीं मैच करता तो इट्स ऑलराइट, थोड़ी देर के लिए उसको साइड में रख देते हैं, बट इसको हम अपनी जिंदगी से लेते हैं। अगर मैंने कहा यू आर लुकिंग ग्रेट, क्या होता है इंस्टेंट? अगर आप बहुत डल भी हो, मान लो मैं आपसे मिलने आया, आप बहुत बीमार हो, एंड मैंने कहा यार अरे यू आर ए चैंपियन यार, एक दिन के अंदर you will stand up. And चाहे बुरे से बुरा व्यक्ति जानता भी हो कि हाँ यार मेरे डॉक्टर वगैरह ने कहा मैं चल नहीं सकूंगा, ये नहीं हो पाएगा, कट कट कट, उसके बावजूद भी वो स्माइल आएगी उसके चेहरे पे। ओके, क्योंकि वो अप्रिसिएशन क्या है, that's a switch word to change the feeling immediately. और कोई कितने भी हाई उसमें हो, उसकी कोई इमीडिएट बुराई कर दे, उसको कोई बहुत गंदा कुछ बोल दे, या तुरंत उसकी एनर्जी नीचे आती है। मतलब वर्ड बोलते ही आपकी एनर्जी स्विच होती है। तो कुछ लोगों ने रिसर्च किया एंड कुछ लोगों ने फाइंड आउट किया कि ऐसे कौन से वर्ड्स हैं अंग्रेजी लैंग्वेज में जिनको बोलने से हमारी वाइब्रेशन इमीडिएटली बहुत हाई लेवल पे चली जाती है, बहुत हाई लेवल पे चली जाती है। ऑलराइट, सो ऐसे शब्दों को उन्होंने ढूंढना शुरू किया एंड उन्होंने बहुत सारे शब्दों की लिस्ट बनाई जिसको कलेक्टिवली नाम दिया गया स्विच वर्ड्स। ओके, अब सारे वर्ड्स तो आप लोगों को यहाँ सिखाना मुश्किल है, लेकिन मैं आपको दस पंद्रह शब्द यहाँ पे सिखाता हूं और उनका मीनिंग आपको बताता हूं। जैसे स्विच वर्ड में तीन मास्टर स्विच वर्ड्स हैं। Okay, one is divine, one is together, alright, and इसके बाद डिवाइन टुगेदर को यूज करके इमीडिएट अगर आपको कुछ रिजल्ट चाहिए तो मेरे लिए ये वर्ड है now. Okay, so divine, divine यानी देवी है, हर चीज अद्भुत है, हर चीज देवी है। ओके, सो ये डिवाइन शब्द बोलो या अब ये तो अंग्रेजी में हो गए, अब आपको लगता है कि यार डिवाइन शब्द का तो मेरे नहीं, तो हिंदी में इंडिया में आपने क्या देखा है? जैसे मैं बचपन से देख रहा हूं गांव में लोग क्या बोलते हैं, उनके लोग पहले गांव में मिलते थे एक दूसरे से तो नहीं बोलते थे हाय, ऐसा नहीं बोलते थे, क्या बोलते थे? राम राम। ओके, राम राम सा। ओके, ये शब्दों के उच्चारण होते थे, या फिर जय श्री कृष्णा, या फिर जो भी, मतलब हर एक कम्युनिटी का अपना एक वर्ड होता है। ओके, सो उन वर्ड्स को क्यों बोला जाता है? क्योंकि उनको सुनते ही तुरंत चेंज होता है माइंडसेट में। हमारे हमारे पूर्वजों ने तो यहां तक बोला है कि यार लाइफ में कुछ बुरा हो जाए तो ये मत बोलो ओ शिट, अभी ये अंग्रेजों का है, ओ शिट।
<laughs> राइट। हमारा हमारा क्या था? ओ गॉड, या या सॉरी, ये भी अंग्रेजी हो गई। हमारा क्या था? हे भगवान, ओके, हे Ram, alright, that's the that's the thing. So हम लोगों के पूर्वजों ने भी इस तरह के शब्द निकाले कि जिनको बुरे में भी बोलें तो हमें कम से कम एटलीस्ट आदमी पॉजिटिविटी की तरफ जाने की कोशिश करे। सो, ऐसे ही दोस्तों कुछ शब्द हैं जिनको राइट, अब जो एज इट इज हैं वो मैं बताता हूं। डिवाइन, डिवाइन शब्द है, बोलते ही रोज सुबह मैं चैंटिंग करता हूं इसका, जब मन आ जाता है तब चैंटिंग करते ले। और चैंटिंग करना इन शब्दों को, शब्दों का चैंटिंग कर सकते हो, इनका सॉन्ग बना सकते हो, इनका वर्ड लिस्ट बना सकते हो। तो it's like this, I always chant it like this, divine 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 divine. And आप लोगों को पता नहीं इसमें कुछ चेंज लग रहा है नहीं लग रहा है, बट आई फील इनसाइड कि यार it's a reminder to me कि दुनिया में हर चीज देवी है, हर चीज अद्भुत है, हर चीज जबरदस्त है, हर चीज पावरफुल है, हर चीज मिरेकुलस है, हर चीज लाइक लुक एट दिस। अगर एक बच्चा देखे इस कैमरे को तो कितना अद्भुत, ओह पापा ये कैसे काम करता, अरे इसमें तो लाइट आ गई, अरे इसमें तो आप दिख रहे हो, अरे इसके कारण आप इधर दिख रहे हो, इस स्क्रीन पे भी दिख रहे हो, उस पे भी दिख रहे हो। एक बच्चा इसको क्यूरियस होके देखेगा तो देखेगा कितनी बड़ी आश्चर्य की बात है ये कैमरा। ओके, एक बच्चा अगर लैपटॉप देख लेगा तो बोलेगा ओ माय गॉड। एक एक you know laptop जैसी डिवाइस किसी ऐसे आदमी को दे दो, ऐसे गांव में भेज दो जहां किसी ने कभी लैपटॉप नहीं देखा हो, तो how would they react? Oh my God, oh इसमें तो आवाज भी आती है, अरे इसमें तो ये भी आता, अरे अभी थोड़े दिन पहले ना कि ताराचंद जी मेरे घर पे आए और उन्होंने मुझे एक भगवत गीता गिफ्ट की, जो कि उसमें वो विजडम फ्लूट होती है, उसको बटन कौन किया वो बोलता है ओम, फिर वो गीता के अंदर ओम के उस पे लिख रखते हैं तो वो ओम का चैंट करता है, श्लोक पे लिखते हैं तो श्लोक। तो मैं आ माय गुडनेस, मेरी मम्मी को मैंने दिखाया क्योंकि मम्मी ने ऐसी चीज कभी नहीं देखी, तो मम्मी ने कहा ओ माय गॉड ये तो बहुत बढ़िया है। अच्छा मेरी नीस को दिखाया, she was super excited. तो मतलब कहना का ये होता है कि हर चीज डिवाइन है, ऑलराइट, बट हम लोग क्या है उसको फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। तो it's a reminder that everything is divine. Together, together का मतलब है देयर इज नो कोइंसिडेंस। इस दुनिया में जो हो रहा है वो कोइंसिडेंस नहीं है, वो को क्रिएशन है। आप और मैं, पूरा ब्रह्मांड और मैं मिलके ये वर्कशॉप कर रहे हैं। भूपेंद्र सिंह राठौड़ को ये अहंकार आ जाए कि भूपेंद्र सिंह राठौड़ ये वर्कशॉप कर रहा है, उस दिन फिनिश होना मेरा स्वाभाविक है दोस्तों। मेरा तो कुछ भी कंट्रीब्यूशन नहीं है इस वर्कशॉप में, I am telling you this. मेरा तो सिर्फ इतना सा हल्का सा डिसीजन है कि मैं 21 दिन यहां पे बोलूंगा, इसके अलावा मेरा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है।
इसके अलावा कंट्रीब्यूशन है मेरे टीचर्स का जिन्होंने मुझे ये विजडम दी। इसके अलावा उतने सारे मेरे इतने सारे फॉलोअर्स या जितने भी लोगों ने आज से पहले मेरी ट्रेनिंग प्रोग्राम ली, उन सभी ने इस नॉलेज को वैलिडेट किया, उन सभी ने इसे इंप्लीमेंट किया और मुझे फीडबैक दिया, जिससे मुझे कॉन्फिडेंस आया कि हाँ यार दिस इज इंपॉर्टेंट। आज इतने सारे मेरे टीम मेंबर्स हैं जो कि पिछले 10-12 साल से जब से मैं ट्रेनिंग में हूं तब से मेरे हर एक टीम मेंबर ने, जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े उन सब के जो काम है उसके कारण आ रहा है। फिर टेक्नोलॉजी और ये और वो, so many things. So divine is a reminder, sorry together is a reminder कि सब कुछ टुगेदर है। अब आप कहेंगे ठीक है सर, ये वर्ड्स तो बहुत बढ़िया है, इसके अलावा कौन कौन से वर्ड्स हैं? तो मान लीजिए आपकी कोई चीज़ खो गई है, ओके, मान लीजिए आपकी घड़ी खो गई है, या पास्ट में आपका कोई सोने का कोई चीज़ खो गया, या ये खो गया, वो मतलब व्हाटएवर होता है ना, कभी चाबी खो जाती है, कभी टाई खो जाती है, कभी आ, दो साल से कोई चीज़ मिल नहीं रही है, दो साल पहले कोई किसी ने गिफ्ट किया था और मिल ना मिल नहीं रहा। तो खोई हुई चीजों को ढूंढने के लिए आपकी एनर्जी, अब जनरली आपका थॉट क्या है, खो गई खो गई खो गई खो गई खो गई, ओके। अब जस्ट इमेजिन कीजिए, आपने वो एक थॉट सुना है कि <laughs> कभी कभी बचपन में मम्मी आपको बोलती थी जा नमक की वो नमक ले आ किचन में जाके, और आपने मम्मा मेरे को नहीं मिलता ना यार, मेरे को नहीं जाना, अरे जाके लेके आ नमक, और आप नमक ढूंढने गए, क्या है मम्मा तो यार, और ढूंढने के लिए गए नमक नमक किधर है ये किचन में, मेरे को दिख नहीं रहा, कहां पड़ा है, मैं देख रहा हूं, इधर भी दिख रहा हूं, इधर हूं, मम्मी कहां है बताओ तो सही नमक। फिर पांच मिनट आपने ऐसा किया, मम्मी से भी रहा नहीं गया, अंदर जाके देखा, अरे वहीं पड़ा है, किचन में पड़ा है, वहीं टेबल के सामने, मतलब ऊपर ही पड़ा है, प्लेटफॉर्म पे पड़ा, मम्मी नहीं मिल रहा, मम्मी नहीं मिल रहा, किधर है, मैं देख रहा हूं, मम्मी नहीं मिल रहा। फिर थोड़ी देर बाद मम्मा खुद उठ के आती है और फिर एक पीछे से लगाती, बोलती ये सामने क्या पड़ा है तेरे, सामने क्या पड़ा है तेरे। ऑलराइट, होता क्या है, कई बार सामने चीज है लेकिन आपको फिर भी समझ में नहीं आती। क्यों नहीं आती? क्योंकि आपके सबकॉन्शियस माइंड ने पहले से ही निर्णय ले लिया कि मुझे नमक नहीं मिलेगा। ऑलराइट, मुझे नमक नहीं मिलेगा। अब जो चीज आपकी एक साल पहले, दो साल पहले, छह महीने पहले, एक दिन पहले, चौबीस घंटे पहले खो गई और आपने दो घंटे ढूंढ ली, आपका कॉन्शियस माइंड ने सबकॉन्शियस को सिग्नल दे दिया अब ये नहीं मिलेगी। अब जितनी बार आप उसे ढूंढने जाते हैं सिग्नल यही रहता है, मिलेगी नहीं। तो आप उस जगह पे कभी देख ही नहीं पाते जिस जगह पे वो होती है, या फिर वहां देखते भी हो तो वहां पे आप ठीक से नहीं देखते। ओके, तो आज के बाद अगर कोई खो जाए चीज और आपको उसे ढूंढना है तो आपकी एनर्जी को स्विच कीजिए और शब्द है रीच। तो मैं कैसे बोलता हूं इसको? Divine reach now, divine reach now, divine reach now, divine reach now.
दोस्तों, जब भी मैंने लोगों को ये बताया कि खोई हुई चीज को ढूँढने के लिए रीच, जब लोग इसे ढूँढने लगते हैं, रात भर में कम से कम 10 से 20 फीडबैक हमारे पास आ जाते हैं। अगर हम हजार दो हजार लोगों का सेशन करते हैं तो हजार लोगों में से 10-20 लोगों का फीडबैक आ जाता है, sir it works, it works, sir मेरे को वो चीज नहीं मिल रही। एक लड़की ये वर्कशॉप करने के बाद गई, सर मिरेकल हो गया। मैंने कहा क्या हुआ? बोले सर मेरे को मेरे बर्थडे पे मेरे अंकल ने एक घड़ी गिफ्ट की थी, बहुत ही अच्छी घड़ी थी और बहुत महँगी घड़ी थी, डेढ़ दो साल से नहीं मिल रही थी। घर को हमने दिवाली की सफाई वफाई सब में हर चीज में ढूंढ ली, नहीं मिली। मैंने कहा एक बार और कोशिश करते हैं, डिवाइन रीच नाउ करते करते मैं घर गई सर, और डिवाइन रीच करते करते मैंने एक बार फिर से अलमारी खोली, उसकी सारी चीजें निकाली और एक पर्स मैंने जो छोड़ दिया था उसके अंदर हाथ डाला तो उसके अंदर वो घड़ी पड़ी हुई मिली। एक बार हम लोग एक पिकनिक पे गए और मेरे दो हज़ार नौ दस के अंदर मेरा एक बैच था जहाँ फैशन स्टूडेंट्स थे 15-20। तो हम लोग सब पिकनिक बनाने के लिए एक जगह गए महाराष्ट्र में, पूना में। वहाँ पे झरना वरना था, झरने पे बैठ के सब लोग नहा रहे हैं, धो रहे हैं। तो बैच की जो सबसे एनर्जेटिक लड़की थी वो बीच में उदास बैठी हुई दिखाई दी। तो मैं उसके पास गया, मैंने कहा श्वेता क्या हुआ? अरे सर बहुत बुरा हो गया। मैंने कहा क्या हो गया? अरे सर मेरा गॉगल है ना पानी में गिर गया। अरे मैंने कहा तो ओके, आपने ढूंढा? बोला सर बहुत ढूंढा, मैं पिछले एक घंटे से ढूंढ रही हूँ, हम सब ढूंढ रहे थे, नहीं मिला। मैंने कहा एक काम करते हैं, अब नहीं मिल रहा कोई बात नहीं, यूनिवर्स के साथ गेम खेलते हैं, एनर्जी लो करके क्या है, तो डिवाइन टुगेदर ये सब हमने बोलना शुरू किया। और फिर मैंने कहा चलो श्वेता, अब तुमने डिसाइड कर लिया, हो गया, नहीं मिल रहा, अब मैंने जो सिखाया एक बार ट्राई करते हैं, हो सकता है शायद मिल जाए, हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, बाकी गेम है ये तो हम यूनिवर्स के साथ गेम खेल रहे हैं, मिल जाए तो बहुत बढ़िया, नहीं तो हम स्ट्रेस फ्री नहीं रहेंगे, मतलब स्ट्रेस में नहीं रहेंगे। ये करके हमने डिवाइन रीच नाउ करते करते पानी के अंदर उतरे और हम 10 जने एक साथ पानी के अंदर उतरे। उतरते ही जहाँ मेरा पैर पड़ा डिवाइन रीच बोलने के, वहीं पैर के नीचे कुछ हल्का सा चुभा। मैंने देखा हाथ डाल के नीचे, पानी ज्यादा गहरा नहीं था, छोटा ही था, देखा तो चश्मा हाथ के अंदर। वाओ दोस्तों, ऐसा एक नहीं हजारों इंसिडेंट है मेरे पास जो मैं आपको बता सकता हूँ, बट मैं चाहता हूँ कि मेरे पे विश्वास ना करें, खुद की एक्सपीरियंसेस पे विश्वास करें और खुद का एक्सपीरियंस करें। एक और शब्द बताता हूं, मान लीजिए आपको कहीं जाना है, ओके, मान लीजिए आपको किसी से मिलने जाना है, कोई मीटिंग के लिए जाना है, इंटरव्यू के लिए जाना है, अपॉइंटमेंट के लिए जाना है, सेल्स के लिए जाना है, कुछ भी चीज़ के लिए जाना है, और आप लेट हो रहे हैं, टाइम पे नहीं पहुंच पा रहे हैं, ओके, तो शब्द है, स्विच वर्ड है, शॉर्टकट।
क्या है शब्द? शॉर्टकट। तो इसको इसको भी आप ऐसे चांट कर सकते हो, डिवाइन शॉर्टकट नाउ। नाउ मतलब अभी चाहिए, <laughs> जल्दी बताइए। ओके, आप आप यूनिवर्स को कह रहे हो। ऐसे ही अगर किसी को रिलेशनशिप अच्छे करने हैं तो डिवाइन गिव, गिव एक शब्द है, दीजिए, लव एक शब्द है, divine give love, okay, divine give care, divine give love, divine care, right. So shortcut को पहले एक्सप्लेन करता हूं। ऐसे बहुत सारे शब्द नहीं एक्सप्लेन कर पाऊंगा, लेकिन चार पांच मैं एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप फिर बाकी का आपको अगर इंटरेस्ट आए तो आप खुद इंटरनेट से पढ़िएगा।